नमश्कारपेंट्स, वेलकम तो अबर यूट्यूब चैनल इंसाइट्स वाइपी के वार्चने आज हम चर्चा करेंगे एक ऐसे केस के वारे में जो की ऑनलाइन यूपी आई फ्राउड से संबंदित है यानि कि ऑनलाइन यूपी आई फ्राउड के मामले में बैंक को अब कस्टमर का पैसा लोटाना होगा और इस वाज़ा मेजर वर्डिक्ट आउब दा कंजूमर को केस है सूरत के नफसारी का विदी सुआ गया बर्सेस एस वी आई तो सबसे पहले हम कोट के डिसीजन को जानेंगे फिर कस्टमर ने क्या अर्गोमेंट दिया था बैंक ने क्या अर्गोमेंट दिया फिर केस क्या था तो कोट का डिसीजन है गुजरात की एक कंजूमर कोट ने साइवर फ्रोड के मामले में एक बड़ा फैसला सुनाया है। उसमें SBI को UPI साइवर धोकादड़ी के शिकार व्यक्ति को 39,578 रुपे का कंपंसेशन देने का आदेश दिया है। कंजूमर कोड ने बैंक को प्रॉम्ट एक्शन नहीं लेने के लिए उसकी आलोचना भी करी। और कहा है कि ऐसे मामले में कस्टमर को तुरंत सतर करना बैंक की रस्पंसिबिल्टी है। कस्टमर ने क्या आर्गुमेंट दिया। इस केस में कस्टमर की ओर से तर्क दिया गया कि बैंक ने धन को फिर से प्राप्त करने के लिए कोई कारवाई नहीं की जबकि बैंक को पता था कि आईसे इसे बैंक के खाते में पैसे को ट्रांसफर किया गया है। बैंक ने आर्गुमेंट दिया कि फ्रॉड कस्टमर की लापरवाई की वज़े से हुआ है और बैंक ने बैंक की गाइडलाइस का पाधन किया है अब जानेंगे वाट वज़ा केस यानि केस क्या था केस है गुजरात्म सूरत के नफसारी का जिसमें विक्टेम कस्टमर ने साइवा फ्रॉड के कारण 22 दिसंबर 2021 को सब्सक्राइब की फुआरा शाखा में अपने एकाउंट से 59,078 रुपे को गवा दिया और उसने तोड़न बैंक को इसकी सूचना दी दे दी पुलिस में कंप से बाद में कोड के आदेश से विक्टिम के एकाउंट में जमा करा दिया अब बाकी बचे 39,578 रुपी जिसकी वसूली के लिए बैंक ने इमीडियेट कोई कारवाही नहीं करी जिसके लिए विक्टिम कस्टमर ने SBI को एक लीगल नोटिस भी भेजा उस बैंक ने उसका को पियाई अथर्टी से कॉंटेक्ट भी किया जिसमें पुछ्टी करी गई कि आईसे इसे बैंक में पैसा ट्रांसफर किया और राशी को फ्रिज कराने के लिए उपाई भी करे गए लेकिन CDRC ने बैंक के इस कंटेशन को रिजक्ट कर दिया उसके अनुसार विक्टिम ने धो प्रंथी फ्रेज हो सकता था अधर बैंक इस लापरवाई के लिए कस्टमर को हुए फाइनेशल लॉस के लिए पूरी तरीके से जिम्मेदार है तो आप नहीं